हेलो हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope के सब अच्छे ही होंगे। मेरा नाम है प्रशांत और इस वीडियो में हम जानेंगे SPINNING TOP और बॉटम candlestick pattern के बारे में। फ्रेंड्स, spinning candlestick pattern एक इंडिसिसिव candlestick pattern है, यानी कि इस कैंडलस्टिक फॉर्मेशन में हमें ये नहीं पता चल पाता कि buyers या sellers ने क्या किया, दोनों का पोटेंशियल बराबर का होता है। आइए इसकी फॉर्मेशन देखते हैं। इसमें जो बॉडी साइज होता है वो काफ़ी छोटा होता है और जो शेडो होती है वो काफ़ी बड़ी होती है, जिससे ये एक इंडिसिसिव कैंडल बनती है। दोस्तों, एक चीज़ याद रखिएगा कि अगर बॉडी साइज बड़ा है और शेडोज भी बड़ी हैं तो वो spinning candlestick की कैटेगरी में नहीं आएगा। इसमें बॉडी स्मॉल ही होनी चाहिए, हाँ, लेकिन वो इररिस्पेक्टिव ऑफ कलर हो सकती है, मतलब कि किसी भी कलर की हो सकती है, आइदर रेड और ग्रीन। आइए तो इसके पीछे के लॉजिक को समझते हैं। पहले SPINNING TOP समझते हैं और फिर SPINNING BOTTOM समझेंगे। SPINNING TOP में कुछ इस तरह होता है कि मान लो sellers ने अच्छी खासी सेलिंग की और डे के फर्स्ट हाफ में किसी स्टॉक को काफ़ी नीचे ले गए और फिर सेकेंड हाफ में buyers एक्शन में आते हैं और स्टॉक को वापस से काफ़ी ज़्यादा ऊपर ले जाते हैं। तो दोस्तों, इसी buyers और सेलर की खींचातानी में इस कैंडल फॉर्मेशन की कोई डिसीजन नहीं निकल पाता, इसलिए ये जहाँ पे ओपन होती है उसी के पास आकर डे एंड में क्लोजिंग दे देती है और buyers और sellers की खींचातानी की वजह से स्टॉक में काफ़ी बड़ी शेडोज दोनों साइड बन जाती हैं, अप साइड भी और डाउन साइड भी। दोस्तों, सेम ही चीज़ हमारी SPINNING BOTTOM में भी होती है। दोनों लगे रहते हैं स्टॉक को किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ले जाने के लिए, लेकिन एंड में कोई रिजल्ट नहीं निकल पाता, इसलिए SPINNING BOTTOM candle form होती है। फ्रेंड्स, एक चीज़ और, अगर आप खाली SPINNING TOP और बॉटम को देखोगे तो आप जज नहीं कर पाओगे कि कौन सी कैंडल SPINNING TOP है और कौन सी SPINNING BOTTOM। इसलिए spinning candlestick किसी स्टॉक के टॉप पे फॉर्म होती है तो उसे हमें SPINNING TOP बोलते हैं, जिसका ये मतलब होता है कि जो स्टॉक का अपसाइड पोटेंशियल है वो फेड आउट हो चुका है और स्टॉक वहां से एक रिवर्सल दिखा सकता है। और सेम ही अगर कोई स्टॉक डाउन साइड की तरफ मूव कर रहा है और बॉटम पे हमें एक spinning candlestick मिलती है तो उसे हम SPINNING BOTTOM बोलते हैं। इसका मतलब ये होता है कि अब स्टॉक का डाउन साइड का पोटेंशियल खत्म होने वाला है और स्टॉक वहां से एक रिवर्सल दिखा सकता है। चलिए तो जानते हैं हमें इसे कैसे ट्रेड करना है। अगर कोई स्टॉक एक uptrend में है और फिर हमें एक SPINNING TOP candlestick मिलती है तो दोस्तों जो नेक्स्ट कैंडल SPINNING TOP के लोअर शेडो के नीचे क्लोज करती है उससे हमारी कंफर्मेशन आती है और उसके बाद हमें अपनी ट्रेड एग्जीक्यूट करनी है। और SPINNING TOP के हाई के ऊपर हमें स्टॉप लॉस रखना है, जिसका टारगेट हम सेलिंग प्राइस और स्टॉप लॉस के डिफरेंस का 1.5 या 2 टाइम्स तक रख सकते हैं। अगर कोई स्टॉक एक डाउन ट्रेंड में है और फिर हमें एक SPINNING BOTTOM candlestick मिलती है, तो दोस्तों जो नेक्स्ट कैंडल SPINNING BOTTOM के हाई के ऊपर क्लोज करती है उससे हमारी कंफर्मेशन आती है और उसके बाद हम अपनी ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और SPINNING BOTTOM के लो के नीचे हमें स्टॉप लॉस रखना है, जिसका टारगेट हम बाइंग प्राइस और स्टॉप लॉस के डिफरेंस का 1.5 या 2 टाइम्स तक रख सकते हैं। चलिए तो अब कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। दोस्तों जैसा कि आप चार्ट पे देख सकते हैं, स्टॉक एक uptrend में होता है और फिर ट्रेंड के टॉप पे हमें एक SPINNING TOP candlestick pattern मिलता है, जिसके बाद just next candle SPINNING TOP के लो के नीचे क्लोज करते हुए इस पैटर्न फॉर्मेशन को कंफर्म करती है और फिर स्टॉक इजीली हमारा डाउन साइड का टारगेट हिट कर देता है। हर बार ऐसे ज़रूरी नहीं होता कि SPINNING TOP के जस्ट नेक्स्ट कैंडल ही कंफर्मेशन दे, उसके अगर next two three following candles भी लो के नीचे क्लोजिंग करती हैं तो वो पैटर्न तब भी वैलिड माना जाएगा। चलिए तो अब SPINNING BOTTOM का एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं स्टॉक एक डाउन ट्रेंड में होता है और फिर बॉटम पे हमें एक स्पिनिंग candlestick मिलती है, जिसकी कंफर्मेशन आने के बाद स्टॉक ऊपर की साइड मूव करने लगता है और इजीली अपना टारगेट हिट कर देता है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और आने वाली वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर कुछ डाउट हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।